वीवस्तु बदलामा बनावामा आवी छे तो त्यारे पणे मारा अधिकार नो भंग थाई छे Mechanical Equivalence मतलब कि जे आपने जे Mechanics नो यूज करयो छे ए लगभग सेम छे जे विजा व्यक्ति ए शोद के शंशोधन उत विक्सावी होई अनि चोथु छे टेकिंग Essential Features of the Invention लगभग जे मुडभुत सिध्धानतों ने दिहानमा राखिने में कोई चकस प्रकानी पधती विक्सावी होई एज सिध्धानतों ने एज बधा डॉक्ट्रीन्स ने प्रिंसिप्पस ने एक्वेशन्स लईने हुँ मारी बिजी प्रकानी पधती विक्सावानो प्रयत्न करू आजारे जान संजोगों मा एव कही शकाई के मारा पेटिंट ना अधिकार नो भंग थायो छे हवे आ अधिकारोना भंग बदल आपने शू राहत मड़ी शके सवक्रथम तो जेवी आपने आविश्वेनी जान थाय इवु तरत आपडे कोटमा अरजी करी शके कोटमा त्रोन प्रकानी आपडे अरजी करी शकाई त्रोन प्रकानी दाद मांगी शकाई पहलु तो आपडे इंजंक्षन थ्रू इंटेलोकेटरी इंजंक्षन और फाइनल ओडर आपडे लाई शके डेमेजीस एटले मने जे नुक्षान थयू छे आना कारणे मने जे मोनेटरी लॉस थयू छे ए लॉस माटे हूं कोट ने रहात मांगी शकू और त्रीजू एकाउंट्स प्रोफिट एले घणिवारेऊ थत्तू होई छे के लगभग बेवश पच्छी आवस्तु मारा ध्यान म आवी छे कि माराज शोधन ये शंशोधन में ध्यान मा राखी ने कोई वीजा व्यक्ति ए अल्रेडी कोई प्रोड़क्ट डेवलप करी छे और ये प्रोड़क्ट मार्केट मां सेलेबल छे प्रोड़क्ट मार्केट मां घणिवदी सक्सेस्पूल थाई छे और ये प्रोड profit प्रमने पाचों मड़ी शक्ये आत्रोंने त्रोंने प्रकानी दाद depending upon the situation of case to case आपड़े कोर्ट मा करी शक्ये छे सौथी अगतिनी वस्तु एचे यहां मित्रों के कया कोर्ट मा आपड़े आपड़े अरजी करी शक्ये आपड़े अरजी आपड़े डिस्ट्रिक कोर्ट मा आने हाई कोर्ट मा बनने जग्या यह करी शक्ये छे पर सौथी इंपोर्टेंट वस्तु चे जुरिस्ट्रिक्शन मा के जियां cause of action एराईस थेऊ होई ए जुरिस्ट्रिक्शन मा आपड़े आरजी करी ए एक खुब महत्वपोण बाबाच छे प्रश्नावी उपस्तित थाए चे के जहारे आपड़े इंजंक्शन माटे एटले के मनाई हुकम लेवा माटे जहिये छे कोर्ट पासे त्यारे जे पेटेंटी एटले के जे प्लेंटीफ छे के जे आ प्रकानी अरजी कोर्ट मां करे छे एने एंजंक्शन लेवा माटे एज प्रमाणे जो आप बद्धा विद्याथी मित्रों ने खबर जह शे के CPC ना ओर्डर 39 डूल 1 अने 2 प्रमाणे जे कई पन वस्तु जे त्रोंड सिध्धान तो आपने पुर्वार करवाना होई के पहलू तो आ मनाय हुकम नियर जी प्रत्थम दर्षनी अरिते ग्राहिय होवी जोई प्राइमा फेसी केस प्लेंटीफ एस्टाबलिश करवो जोई ये बीजू छे बैलेंस अफ कन्वीनियंस ए वस्तों एस्टाबलिश करवी जोई आने प्रत्री चु इर्रिपरेबल लॉस हवे प्रश्ना उपस्थित थाई छे के ज्यारे प्रत्थम दर्षनी या केस आपने पुर्वार करी जी दो सवथी ट्रीकी जे इस्टीफ चे एस्टीफ चे बैलेंस अफ कन्वेनियंस एनने बहुझ साधी भाशामा कईये तो खोट एक कईया परिमाणों न आधारे नकिकरे कि जो आ मनाहुकम आपवामा आव शे तो प्लेयनीटिफ ने शु फाइदो च छे और से के जी दो दिशामा त्राजवो जू के लू ज़ुकेलूँ छे ए दिशामा कोट एवनीयो जस्ण्रली ओर्डर करती होई चे तो कहा एवा परीबड़ो छे जना आधारे balance of convenience कोट नकी करती होई छे पहलू तो छे whether the patent is new or old one एटले कि आ घणीवारे उठतु होई छे कि पेटन्ट बहुज जूनी होई 30 वर्स पहलानी होई जहरे patentable time duration जे मैडमे करू छे 20 years नो छे तो एवा संजोगों मां कोटे पहला ए नकी करवार होई छे कि आप पेटन्ट नवी छे अथवा तो जूनी छे बिजू whether the term of the patent is to expire before the proceedings can be heard घणीवारे उचे कि 20 वर्स नी पेटन्ट नी मर्यादा होई एन्ने बोगणीस वर्स थाए गया होई ने और बाइधे टाइम मैडमेटर डिसाइट है त्या सुधी माना 20 वर्स पती जवाना होई एले एमपन प्लेंटीफ नो राइट नर है तो होई एसंजोगों मां कोट विचारी शके त्री जू whether the validity of the patent has been challenged गणीवार एउ थतू है छे के आम आपड़े patent application नी patent register करवा माटी नी प्रोसीजन नी वाद करी के जहारे फर्स्ट आप application आपो छो त्यार पछी पब्लिक एडवेटाइजमेंट थाई छे और पब्लिक एडवेटाइजमेंट द्वारा आपड़े patent register, patent controller patent जाहर जनताने पड़े शको छो तो एवा संजोगों मा कोई साथ चूक्ती रही गयो हो विरोध दोंधानू और त्यार पछी योग्या प्रक्रियाने आधारे patent ग्रांट थे गए होई पड़े त्यार पछी patent नी वेलिडिटी ने लहिने कोई प्रश्ण उपसी थाया होई ने patent नी वेलिड अधार ना संदर्भ मा कोई बीजा वेकति ये आ patent इनो राइट इन्फरिंच कर्यों चेके ने एट टीज अलसो तो भी कंसीडर बाई धा कोड जो फरी आपड़े स्लाइड मां जो ये चौथू जे आपड़ू कारंट छे बैलेंस ओफ इनकन्विनेंस मां ए वेधर इट इस पॉसिबल तो कॉंपेंसेट दे प्लेंटी बाई एवोर्ड अफ डेमेजिस वेन ही सक्सीड्स अड़ ट्राइल अठले आमां खास वस्तू ए छे के ट्राइल लेवल मां आपड़े ज्यारे अरजी करिये छे त्यारे जो एने कॉंपेंसेट आप एने कोई प्रकानू अपी ने जे नुक्षान थाई जे नुक्षान भरवाई थाईशकेम छे के एरेपरेबल लॉस चे ए पन कोट नकी करे छे जो एरेपरेबल लॉस होई तो चक्कस कोट इंजंक्चन प्लेंटीफ ना फेवर मां आपती होई छे जनरली सामाने रीते एवो नियम छे त्यार ब पेमेंट ओब डेमेज के सामेवाडा जे व्यक्ती चे सामेवाडा जेटलू नुक्षान थाऊ छे नुक्षान भरवाई करी शक्वानी क्षमता धरावे छे के नहीं अब अन्य वस्तू बो अगतियनी छे एक पहलू तो छे जे नुक्षान छे ए नुक्षान रूपिया मां एटले के बाई monetary compensation थी भरपाई थही शके एम छेके नहीं अने बीजी एक महत्वरी वस्तु छे के शुँ dependent एटले के जे सामावडा व्यक्ती चे प्रतिवादी चे ए प्रतिवादी ये नुक्षान भरपाई करी शके एम छेके नहीं आ बधा आधरोंने कारोंने ध्यान मा लेएने court balance of inconvenience नक्की करती होई छे मित्रों सामान्य रिते एव जोवामा आव्यू छे कि आज जहरे पन patent infringement नी application थती होई छे तरे घणा बधा नाना ना टेकनिकल इस्यूज ध्यान मा लेवाता होई छे कारण के बधार अधर person has developed a process which infringes the process patent which has been granted to the first person और नोट एक घणी बार बहुच टेकनिकल इस्यूज थाई जाई छे अन्य एटलास माटे मैडम में जे मैरी मैडम में आपनी साथे वाद करी कि जहरे तम्हें patent applications करो छो त्यारे तमारे बेप्रकाना specification आपवाना होई छे detail specification और primary specification जन्रली patent attorney द्वारा detail specification लखातू होई छे अन्य जहरे आ details specification लखातू होई details ना आधारे controller of patent तमने patent ग्रांट करतू होई छे अन्य घणी वार एवू पन थतू होई छे कि ए patent तमने कोई शरतोना आधारे ग्रांट तई होई जेने आपने conditional patent कहिए छे तो एवा संजोगों मा जे जो conditional patent होई अन्य एक conditions पुरवार करीने conditions comply करीने जो कोई व्यक्ती सोच संशोधन कर्यू होई तो एवा संजोगों मा एने infringement of patent नहीं कहीं शकाए अले एक्चुली आखु इन वेधर इट इस एन infringement of the patent of the patentee holder whether that right has been infringed or not has become very technical issues and at that time the court relies on the expert evidences they need to take the advice and opinion of the expert concern अन्य जनरली patent attorney जहने आ patent application draft करी होई छे एना खास views लेवाता होई छे त्यार पची सवथी एक महत्वनी बाबत जे patent infringement ना संदर्भ माँ छे एच है केटलू वडतर मड़ी शके एक statistics प्रमाडे के patent to get the monetary compensation on the case of the patent infringement has become a big market एक रीते एक रीते एसेस्मेंट उप डेमेजिस नी पच्छी वाद करू पण एक अत्यारना सर्वे प्रमाणे मात्र United States of America मां 2009 मां लगभग patent infringement ना संदर्भ मां 29.6 million dollar compensation कौट द्वारा अपायू मित्रो आ रकम एटली बदी मोटी छे जना द्वारा आप बध्धा अंदा जो लगावी शक्षो के patent ने केटला patent आखी जे concept छे एनने केटली सिर्यस नी लेवाती होई छे तमने एक साधू एक्जांपल आपू गणा विद्यार्थी मित्रों ने खास ख्याल हशे के Mercedes Company, Mercedes Benz एनी पासे अत्यारे 300 ने 10 डिजाइन पेटेंट्स छे तो बेसिकली जे पेटेंट आपने आपिये छे एनी ब्रांड वेल्यू ने पण असर करते होई छे हवे आपने जे वात करी कि कोट पासे पहलू इंजंक्शन माटे प्राइमाफसी केस पूर्वार करो पड़े और बैलेंस ओफ किन्वेनियस त्यार पछी तमें जेरे डेमेजीस मांगता होई छे त्यारे ए डेमेजीस माटे कोट काया परिबड़ों ने आधरे डेमेजीस अ आटिकल्स विच है सब्स्टिटुटेट इस आटिकल्स वेर नौट मेड़े और इंस्टेट ओली पेटेंटेड गूद्स वेर सोल्ड जोड ए संजोगो मा जहरे लाइसन्स इश्यू नौथ हया होई तो एवा संजोगो मा एने जे पन प्रोफिट अमड़ों होई प्रोफि प्रोफिट ओफ एकाउंट्स निवाद करिये जो आपड़े स्लाइड मां जोई है तो ए प्रमाने प्रोफिट ओफ एकाउंट्स ओफ प्रोफिट मां पर इटिस डिटरमाइन ऑन दी बेजिस ऑफ एक्चुल यूज ओप पेटेंटी इन्वेंशन बाई दी इन्फरिंजर जो कोई सामेभाडा व्यक्ती 2008 थी एक पेटेंटनू गेरकाईदस रिते उप्योग करता होई तो 2008 थी 2010 ना टोटल समय गाड़ा दर्म्यान एने जे कई पन इंकम जनरेट करी होई ए बधी ज इंकम एने वड़तना रूप माफ फरियापी पड़ेत्ती होई चे एकाउंट प आत्र एटलू ज कहवा मागू छू के पेटेंट लो ए आ देश नो अत्यारे सवथी विकस्ती जत्तो काईदो छे एक नव डेवलपिंग फिल्ड छे एमा घणा बधा एक्स्प्लोरेशन शक्या छे औने आप सव एमा जेटलू रस लाईने भणशो संसोधन कर्शो एटलू आपना सव माटे सारू छे तन्यवाद। प्रवाद।